फीचर लोडेड होने वाली है कार, एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, वेंटिलेटेड सीट का भी ऑप्शन मिल जाता है। अब ये दोनों फंक्शन अपने को ऑटोमेटिक मिल जाते हैं। अब एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले की जो कनेक्टिविटी है ना वो अपने को यहाँ वायरलेस मिल जाती है। तो क्वालिटी देखिए भाई इतनी ज़बरदस्त यहाँ मिल जाती है अपने को। वायरलेस चार्जर भी मिल रहा है भाई। nexon की जो सीट्स है ना वो तो बड़ी कंफर्टेबल मिल जाती है। पावर परफॉर्मेंस तो बहुत तगड़ी यहाँ पे मिलने वाली है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं tata nexon का top end variant fearless plus S. अब यहाँ पे अपने को जो फीचर्स मिलते हैं तो भाई टॉप वेरिएंट है तो फीचर लोडेड होने वाली है कार। सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, तो एंड तक बनी रहिए। और चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं फटाफट से सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। स्टार्ट करेंगे इसके प्राइसिंग से, उसके बाद वॉक अराउंड देखेंगे तो वन बाय वन अपन सारी डिटेल्स देखते हैं। तो भाई टॉप वेरिएंट है अपने लाइनअप का। यहाँ पे अपने को जो मैनुअल ट्रांसमिशन है ना इससे आगे आपको और कुछ नहीं मिलने वाला, मतलब फीचर्स बहुत तगड़े यहाँ पे अपने को मिल जाते हैं। तो एक एक करके सारे मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले अपन इसकी प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो तेरह लाख उनसाठ हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो लगभग पंद्रह लाख अस्सी हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अब इसका वॉक अराउंड। सबसे पहले जो फ्रंट प्रोफाइल है वो देखिए। सो रोड प्रेजेंस भी यार nexon का बहुत तगड़ा अपने को मिल जाता है और उतनी ही तगड़ी मिल जाती है यहाँ पे अपने को बिल्ड क्वालिटी। फाइव स्टार वाली सेफ्टी रेटिंग भी अपने को मिलने वाली है nexon में। ओवरऑल विड्थ की अगर बात करें तो अट्ठारह सौ चार एम एम की ओवरऑल विड्थ अपने को मिल जाती है। फ्रंट में अपने को टाटा का लोगो मिल जाता है। पियानो ब्लैक फिनिश में अपने को ग्रिल मिल जाती है। अब हेडलैम्प्स के सेटअप की बात करें, अब इस साइड अपन आते हैं ना तो देखिए यहाँ पे अपने जो टर्न सिग्नल्स है ना ये फ्लोटिंग स्टाइल में मिल जाते हैं अपने को। साथ में जो डी आर एल से मतलब बाय फंक्शनल ये काम करने वाले हैं। और नीचे साइड अपने को यहाँ पे एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं और उसके नीचे अपने को यहाँ पे फॉग लैम्प्स भी मिल जाते हैं। भाई टॉप वेरिएंट है, फीचर्स तो एक से बढ़कर एक आपको यहाँ मिलने वाले हैं। अब फ्रंट में अपने को स्किड प्लेट भी मिल जाती है और ऐसा कुछ डिज़ाइन मिल जाता है अपने को फ्रंट बम्पर का। तो फ्रंट प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे अपने को 360 डिग्री कैमरा भी मिल रहा है और दो फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी अपने को मिल जाते हैं। तो ये हो गया। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं तो देखिए यहाँ पे क्लैडिंग भी बहुत बढ़िया मिल रही है, साथ में जो डिज़ाइन है और जो लुक्स है भाई वो भी बहुत तगड़े मिल जाते हैं। अब ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो दो सौ आठ एम एम का यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस अपने को मिल जाता है। अब व्हील्स की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे अपने को डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। अब टायर के अगर सेक्शन की बात करें तो two fifteen sixty R sixteen sixteen inch के व्हील्स अपने को मिल रहे हैं। फ्रंट में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर में मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक। तो ये इसके ब्रेकिंग का सेटअप है। अब ओ आर वी एम की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे भी अपने को कैमरा मिल रहा है, मतलब चारों ही साइड अपने को जो कैमरे का सेटअप है ना वो मिलने वाला है। पियानो ब्लैक में अपने को ओ आर वी एम मिल जाता है, टर्न सिग्नल्स भी इंटीग्रेट किए और ये जो ओ आर वी एम है इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल दोनों ऑप्शन मिल जाता है।
ए पिलर बी पिलर पूरा ब्लैकड आउट किया हुआ है, साथ में डी टी वेरिएंट है, तो यहाँ पे जो रूफ है वो भी अपने को पूरी डुअल टोन में मिल रही है, मतलब पियानो ब्लैक में। ऊपर अपना जो फेवरेट फीचर है सन रूफ, वो भी मिल रहा है। अब साइड में अपने को रूफ रेल्स भी दिख रहे हैं, मतलब सारे जो कैरेक्टरिस्टिक है अपने को nexon में मिल जाते हैं एसयूवी वाले। अब साइड प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ मिल जाते हैं। तो लुक्स तो यार चारों ही साइड से काफ़ी तगड़े अपने को मिल जाते हैं tata nexon में। अब डायमेंशंस की अगर बात करें तो अंडर फोर मीटर है nexon. ओवरऑल लेंथ की बात करें तो उनचालीस सौ पंचानवे एम एम की मिल जाती है। विड्थ मैंने बता दिया। व्हील बेस की बात करें तो यहाँ पे चौबीस सौ अंठानवे एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया स्पेस अपने को अंदर भी मिलता है और वो भी अपन जाके चेक करने वाले हैं। अब क्या रह गया, ग्राउंड क्लियरेंस मैंने आपको बता ही दिया। और हाँ, यहाँ पे अपने को रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। अब ये ड्राइवर साइड ही मिलेगा, पैसेंजर साइड ही अपने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे रिमोट की भी अपने को मिल जाती है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए ऐसे कुछ चाबी यहाँ पे मिल जाती है, दोनों रिमोट की अपने को मिलने वाली है। अब यहाँ पे फंक्शंस की बात करें तो lock, unlock, follow me headlamp और बूट अनलॉक करने का ऑप्शन मिल जाता है। पीछे टाटा का लोगो मिल जाता है। अब देखिए लॉक करने में O R V M fold भी हो रहे हैं और यहाँ पे जो वेलकम और गुड बाय वाला जो फीचर है वो भी अपने को मिल जाता है। अब अनलॉक करने में अनफोल्ड भी हो जाएंगे। तो चलिए अब चलते हैं अपन इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो रियर प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही जाते हैं तो देखिए ऊपर अपने को शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। अब इंटीग्रेटेड स्पॉइलर में अपने को यहाँ पे देखिए रियर जो वाइपर है उसकी यूनिट मिल जाती है, वो भी हिडन है। अब कनेक्टेड टेल लैम्प्स का यहाँ पर डिज़ाइन अपने को मिल जाता है। सेंटर में टाटा का लोगो, नीचे रिवर्स पार्किंग कैमरा और nexon की बैजिंग यहाँ पे अपने को मिल जाती है। अब टेल लैम्प्स के सेटअप की बात करें तो ब्रेक लैम्प्स, टर्न सिग्नल्स और टर्न सिग्नल्स भी अपने को फ्लोटिंग स्टाइल में यहाँ पे मिलने वाले हैं। ये देखिए अब नीचे साइड अपने को रिफ्लेक्टर्स और रिवर्स पार्किंग लैम्प मिल जाते हैं और दो सेंटर में अपने को देखिए यहाँ पे रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं और नीचे स्किड प्लेट भी मिल जाती है। अब लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं रियर प्रोफाइल से। अब बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर अपने को मिल जाता है। इसको अपन जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए रिक्वेस्ट सेंसर, दो लाइट अपने को मिल जाती है, पार्सल ट्रे भी मिल रहा है, साथ में ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट यहाँ मिल जाता है। और बूट स्पेस की बात करें तो भाई काफ़ी बढ़िया यहाँ पे स्पेस अपने को मिल जाता है। तीन सौ बयासी लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। अब एक सॉकेट अपने को ट्वेल्व वोल्ट का यहाँ पे मिल जाता है, दो हुक्स मिल जाते हैं और इस साइड भी दो हुक और ये जो है थ्री के जी के लोड कैरिंग कैपेसिटी के साथ में। नीचे अपने को बूट लाइट भी मिल जाती है और स्पेस यार बहुत बढ़िया यहाँ पे अपने को मिल जाता है। और इसके नीचे अपने को सिक्सटीन इंच का नॉर्मल स्टील रिम मिल जाता है। तो यहाँ पे जो स्पेस है ना थोड़ा फ्लैट रखा हुआ है, मतलब लगेज इन और आउट करना काफ़ी ईजी होने वाला है। ऊपर अपने को क्लैडिंग मिल जाती है और यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो रियर प्रोफाइल यहाँ से कंप्लीट होता है। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे फ्यूल फिलर कैप मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे अपने को 44 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो 17 टू 18 के एम का यहाँ पे अपने को माइलेज भी मिल जाता है। अब ये ए आर आई क्लेम्ड माइलेज है, इससे ज़्यादा का भी माइलेज इसके ओनर्स इससे क्लेम करते हैं। तो चलिए मुझे लगता है अब एक्सटीरियर की सारी चीज़ें हो गई। अब चलते हैं इंटीरियर में और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। चाबी मैंने आपको बताई दी, तो सबसे पहले डोर पैनल की बात कर लेते हैं, इसको अपन यहाँ पर रख देते हैं। तो भाई अंदर का जो माहौल है ना वो भी काफ़ी प्रीमियम मिलने वाला है, तो वो भी अपन चेक करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं डोर पैनल से। तो देखिए यहाँ पे ये पूरा सॉफ्ट टच मिलने वाला है, ये बिल्कुल यहाँ तक पूरा सॉफ्ट टच है। चारों पावर विंडो के बटन। अब देखिए यहाँ पे भी क्रोम मिल जाता है और ये देखिए अपना जो ओ आर वी एम है उसको एडजस्ट और फोल्ड करने के लिए बटन मिल जाता है। अब ये भी पूरा पियानो ब्लैक में दिया हुआ है, पूरा यहाँ पे टेपिंग किया हुआ है। नीचे साइड अपन देखें तो यहाँ पे बॉटल होल्डर मिल जाता है और डेडिकेटेड अम्ब्रेला होल्डर और नीचे स्पीकर का ग्रिल मिल जाता है। स्पीकर्स के सेटअप की बात करें तो चार स्पीकर्स के साथ में चार ट्विटर्स यहाँ मिल जाते हैं। अब सीट्स की अगर बात करें तो पूरी यहाँ पे लेदर अपहोल्स्ट्री मिलने वाली है और भाई सीट का जो कुशन और कंफर्ट है बहुत ज़बरदस्त मिल जाता है। हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन भी मिल जाता है, वेंटिलेटेड सीट का भी ऑप्शन मिल जाता है और हेडरेस्ट अपने को मिल जाते हैं एडजस्टेबल। अब चलते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो ये अपन आगे भी इंटीरियर में सीट को अपन कर लेते हैं थोड़ा पीछे, जिससे सारा भी एकदम क्लियर हो जाएगा। तो एक बार जो डैशबोर्ड के लुक्स है वो देखिए, तो भाई प्रीमियमनेस तो बिल्कुल आपको फील होने वाली है जैसे आप अंदर एंट्री करेंगे। और हाँ, जो वेंटिलेटेड सीट का ऑप्शन है ना, सिर्फ ड्राइवर साइड नहीं दिया, पैसेंजर साइड भी अपने को वो ऑप्शन मिल जाता है। तो स्टार्ट करेंगे अब स्टीयरिंग व्हील से। उससे पहले जो नए भाई लोग जुड़े ना, फटाफट से सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दो भाई, बिल्कुल फ्री है आपके लिए, तो दबा दो सब्सक्राइब बटन। तो सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील में देखिए यहाँ पे डी कट शेप में अपने को मिल जाता है, लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील अपने को मिल जाता है। अब एक बार जो यहाँ पे इल्यूमिनेशन है ना वो भी अपन चेक कर लेते हैं। तो इस साइड स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है। तो ये देखिए ऐसा कुछ वेलकम करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, पूरा का पूरा डिजिटल यहाँ हो गया है। अब इल्यूमिनेटेड लोगो यहाँ पे आ गया है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी यहाँ मिल जाते हैं। लेफ्ट साइड में इंफोटेनमेंट सिस्टम के और टेलीफोनिक के, और राइट साइड में अपने को क्लस्टर के और क्रूज कंट्रोल मिल जाता है। अब इसके एडजस्टमेंट की अगर बात करें तो टिल्ट मिल जाता है, टेलीस्कोपिक नहीं मिलता है। लेफ्ट साइड में वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड में हेडलैम्प से कंट्रोल मिल जाते हैं। अब ये दोनों फंक्शन अपने को ऑटोमेटिक मिल जाते हैं। अब देखिए क्लस्टर में क्या क्या मिल जाता है अपने को। इस साइड अगर देखें तो टेम्परेचर गेज, राइट साइड में अपने को फ्यूल गेज मिल जाता है। ऊपर अपने को टाइम, यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और नीचे साइड ओडोमीटर और रेंज दिखा रहा है। इधर सिटी मोड और यहाँ पे इग्निशन ऑन दिखा रहा है। तो चलिए इसको अपन एक और बार क्लिक करते हैं तो नेविगेशन दिखा रहा है, media, notification, settings, trip info. तो इसको अगर नीचे स्क्रॉल करते हैं अपन तो trip A, trip B, instant fuel economy, एक और बार क्लिक करने में व्हीकल इन्फो, TPMS भी यहाँ पे अपने को मिल जाता है, proper tyre to tyre pressure भी यहाँ दिखा रहा है और एक और बार क्लिक करने में नेविगेशन। तो इतने कुछ फीचर्स अपने को यहाँ मिल जाते हैं। सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो यहाँ पे अपने को 10.25 इंच की स्क्रीन मिल जाती है। अब एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले की जो कनेक्टिविटी है ना वो अपने को यहाँ वायरलेस मिल जाती है। तो और साथ में यहाँ पे इनबिल्ट एयर प्योरीफायर भी अपने को मिल जाता है। और टच रिस्पॉन्स की बात करें तो भाई काफ़ी बढ़िया हो गया, काफ़ी स्मूथ हो गया है पहले से।
और साथ में जो फीचर्स की लिस्ट है ना भाई वो भी काफ़ी लंबी हो गई है अब। तो चलिए अब डैशबोर्ड की अगर बात करें तो पूरा ब्लैक थीम में यहाँ पे अपने को मिल जाता है और ये हाईलाइट हो रहा है ग्रे कलर में। नीचे एसी वेंट्स अपने को मिल जाते हैं, उसके नीचे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल अपने को मिल जाता है। यहाँ पे कुछ अपने को टच पैनल मिल जाते हैं, जैसे कि हैजार्ड का बूट अनलॉक करने के लिए, डोर लॉक करने के लिए और 360 डिग्री कैमरे का बटन मिल जाता है। इसको अपन जैसे क्लिक करते हैं तो देखिए यार क्वालिटी कितनी ज़बरदस्त यहाँ पे अपने को मिल जाती है, कितना ज़बरदस्त यहाँ पे अपने को व्यू मिल जाता है। अब देखिए गेट ओपन है इसलिए यहाँ पे ब्लैक दिखा रहा है, इसको अपन जैसे ही बंद करते हैं तो ये देखिए तो यार कितना ज़बरदस्त यहाँ पे व्यू अपने को मिल जाता है। अब ये टू डी है, थ्री डी में जैसे अपन शिफ्ट करते हैं तो क्वालिटी देखिए भाई इतनी ज़बरदस्त यहाँ मिल जाती है अपने को और बहुत क्लियर व्यू है यार यहाँ पे देखिए, है ना। इसको अपन जो एंगल है वो भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो बहुत ज़बरदस्त व्यू अपने को यहाँ मिलने वाला है। उसके नीचे यहाँ पे 12 वोल्ट का पावर सॉकेट, यूएसबी कनेक्टिविटी और टाइप सी का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। सिक्स स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स अपने को मिल जाता है। अब एक चीज़ ध्यान रखने वाली कि भाई जहाँ पे मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है टॉप वेरिएंट में फियरलेस प्लस एस में, तो यहाँ पे अपने जो म्यूजिक सिस्टम है ना पूरा का पूरा यहाँ पे हरमन का मिलता है, लेकिन ऑटोमेटिक में अपन जाते हैं तो वहाँ पे JBL का सिस्टम आ जाता है। तो ये ध्यान रखना है कि ऑटोमेटिक और मैनुअल में दोनों चेंजेस अपने को मिलने वाले हैं। अब इस साइड अपन आते हैं तो यहाँ पे ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं, सिटी, इको और स्पोर्ट्स, ये तीन मोड्स मिल जाते हैं। पीछे अपने को वायरलेस चार्जर भी मिल रहा है भाई, टॉप वेरिएंट है तो फीचर्स तो सारे मिलने हैं। अब यहाँ पे हैंड ब्रेक मिल जाता है, डेडिकेटेड आर्मरेस्ट मिल जाता है, वो भी लेदरेट यहाँ पे मिल रहा है, मतलब पूरी लेदर अपहोल्स्ट्री यहाँ मिल रही है और अंदर इतना कुछ अपने को साइज मिल जाता है। अब ग्लव बॉक्स की अगर बात करें तो ये देखिए इतना कुछ साइज़ मिल जाता है, ऑर्गेनाइजर भी है, लाइट भी है और ऊपर टैबलेट होल्डर भी मिल जाता है और कूल्ड ग्लव बॉक्स है। और ऊपर साइड अगर देखिए तो यहाँ पे अपने को टिकट होल्डर मिल जाता है और रूफ भी भाई पूरी ब्लैक यहाँ पे अपने को मिलने वाली है। सनरूफ भी अपन देखते हैं, ऑटो डिमिंग IRVM अपने को मिल जाता है। अब लाइट की बात करें तो यहाँ पे अपने को कैबिन लाइट LED मिल जाती है, SOS का और इमरजेंसी कॉलिंग का यहाँ पे बटन भी मिल जाता है। अब देखिए यहाँ पे सनरूफ का बटन अपने को मिल जाता है और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर मिल जाता है। अब देखिए इसको अपन जैसे क्लिक करते हैं तो सिंगल क्लिक में भाई सनरूफ ओपन हो गया और काफ़ी वाइड ओपनिंग के साथ में यहाँ पे अपने को सनरूफ मिल जाता है। अब सिंगल क्लिक में, बिल्कुल सिंगल क्लिक में ये बंद भी हो जाता है, बाकी इसको मैनुअली बंद करना पड़ेगा। तो फीचर्स देखिए भाई आपने इतने ज़बरदस्त अपने को मिल जाते हैं। अब सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो सिक्स एयरबैग का सेटअप किया हुआ है, ABS, EBD, brake assist, electronic stability program जैसे तमाम सेफ्टी फीचर्स भी यहाँ अपने को मिल जाते हैं। तो चलिए अब सीट के कंफर्ट की बात करें तो यहाँ पे सीट का जो कंफर्ट है वो भी काफ़ी बढ़िया मिल रहा है और अंडर थाई सपोर्ट देखिए भाई बहुत ज़बरदस्त है और हाइट भी अपन एडजस्ट कर सकते हैं मैनुअली। तो मुझे लगता है फ्रंट के सारे फीचर्स अपन ने देख लिए। अब चलते हैं रियर सीट में और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं और कितना कंफर्ट मिल जाता है। तो सीट को अपन कर लेते हैं एडजस्ट, तो ये हो गई है एडजस्ट और चलते हैं अपन रियर सीट में। तो डोर पैनल की बात करें तो यहाँ पे भी ये पूरा सॉफ्ट टच मिल रहा है। पावर विंडो का बटन, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल अपने को मिल जाता है। अब रियर सीट्स की बात करें तो सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट मिल जाती है, डेडिकेटेड आर्म रेस्ट और एडजस्टेबल हेडरेस्ट अपने को मिल जाते हैं। अब चलते हैं अंदर। तो ये अपन आ गए हैं अभी रियर सीट में। मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है और देखिए कितना ज़बरदस्त यहाँ लेग रूम मिल रहा है, मतलब सीट अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है। और अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो भाई nexon की जो सीट्स है ना वो तो बड़ी कंफर्टेबल मिल जाती है, फ्रंट हो या रियर की। तो चलिए यहाँ पे अगर देखें तो तीन पैसेंजर इजीली बैठ जाएंगे। रियर एसी वेंट भी मिल जाते हैं और साथ में यहाँ पे दो चार्जिंग सॉकेट मिल जाते हैं, टाइप ए और टाइप सी का। बाकी हम की बात करें तो इतना कुछ मिल जाता है। और इस साइड अपने को एक हुक दिख रहा है, ये हो गया फोकस, और इस साइड एक हुक मिल जाता है, तो दोनों साइड अपने को हुक मिल रहे हैं। तो रियर सीट का जो कंफर्ट है भाई वो तो काफ़ी तगड़ा अपने को मिल जाता है। अब देखिए यहाँ पे अपने को एडजस्टेबल सीट बेल्ट भी मिल जाते हैं और सनरूफ का साइज़ अगर देखना है तो देखिए इतना कुछ अपने को मिल जाता है। पूरा ब्लैक यहाँ पे इंटीरियर और रूफ मिलने वाला है जो बहुत तगड़े लुक्स दे रहा है इसको। तो चलते हैं आप इसके इंजन बे की तरफ और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। अब उसको ओपन करने के लिए ये देखिए इसको अपन जैसे पुल करेंगे तो इंजन बे ओपन हो जाएगा। तो ये है tata nexon का 1.2 लीटर का three cylinder turbo charge petrol engine. Power की बात करें तो लगभग यहाँ पे 118 bhp का पावर मिल जाता है, साथ में 170 Nm का टॉर्क। तो पावर परफॉर्मेंस तो बहुत तगड़ी यहाँ पे मिलने वाली है। अब साथ में यहाँ पे जो माइलेज मिलता है ना वो भी काफ़ी डिसेंट मिल जाता है। अब इस साइड अपने को A B S C B D की यूनिट मिल जाती है, ऊपर अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है एनवीएच लेवल कंट्रोल करने के लिए। तो ये था tata nexon का fearless plus S variant, top variant था। फीचर्स भी एकदम टॉप क्लास के यहाँ पे अपने को मिल रहे हैं, मतलब फीचर लोडेड ये कार होने वाली है। तो मुझे लगता है सारे जो डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ रह गया होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, तो उसका जो आंसर है मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूंगा। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। उसके पहले इसकी जो प्राइसिंग है वो मैं आपको एक और बार बता देता हूँ। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये तेरह लाख उनसाठ हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो लगभग पंद्रह लाख अस्सी हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी है कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।